हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कविता सहर्ष स्वीकारा है। इस कविता के रचयिता श्री गजानन माधव मुक्तिबोध जी हैं। इस कविता में कवि का अपनी प्रेमिका या प्रेयसी को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि ज़िंदगी में जो कुछ है, जो भी है, सहर्ष स्वीकारा है, इसलिए कि जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें प्यारा है। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि मुझे ज़िंदगी में जो कुछ भी मिला मैंने उसे सहर्ष अर्थात खुशी के साथ स्वीकार किया है, क्योंकि जो कुछ भी मेरा है अर्थात मेरे पास है वह तुम्हें भी प्रिय है। गर्बीली गरीबी यह ये गंभीर अनुभव सब, यह विचार वैभव सब। कवि कह रहे हैं कि अर्थात कवि गरीब हैं और कह रहे हैं कि मैंने अपनी गरीबी के दिनों को भी बहुत गर्व से जिया है और उन दिनों को मैंने गंभीरता से अनुभव किया है। गंभीर अनुभव अर्थात गंभीरता से अनुभव किया है। यह विचार वैभव सब अर्थात मैंने उन दिनों को गंभीरता से अनुभव किया है और विचार वैभव को दृढ़ता से, मजबूती से समझा है। भीतर की सरिता यह अभिनव सब। यहाँ पर भीतर की सरिता अर्थात उनके मन के अंदर की भावनाओं की नदी, सरिता अर्थात नदी। तो कवि कह रहे हैं कि मेरे मन के अंदर की जो भावनाओं की नदी है उसे मैंने अभिनव अर्थात नयापन, नयापन देने की कोशिश की है और जो नयापन है वह वास्तविक है, इसलिए कि पल पल में जो कुछ भी जागृत है, अपलक है, संवेदन तुम्हारा है। कवि कह रहे हैं कि मैंने ज़िंदगी में जो कुछ भी हासिल किया है वो अपलक है, अर्थात लगातार मैंने चिंतन किया है और सक्रिय हूँ, वह संवेदन तुम्हारा है अर्थात तुम्हारी वजह से है। मैंने जो कुछ भी ज़िंदगी में पाया है वह तुम्हारी प्रेरणा से पाया है। यहाँ पर कवि बताए हैं कि यहाँ सहर्ष स्वीकारा में अनुप्रास अलंकार है, क्योंकि स और स दोनों की पुनरावृत्ति हुई है, इसलिए यहाँ पर अनुप्रास अलंकार हुआ है और यहाँ पल पल में पुनरुक्ति अलंकार हुआ है। अब दूसरी कविता देखते हैं। जाने क्या रिश्ता है, जाने क्या नाता है, जितना भी उड़ेलता हूँ भर भर फिर आता है। दिल में क्या झरना है, मीठे पानी का सोता है, भीतर वह ऊपर तुम। मुस्काता चांद ज्यों धरती पर रात भर, मुझ पर त्यों तुम्हारा ही खिलता वह चेहरा है। यहाँ पर कवि अपनी प्रेमिका या पत्नी को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि पता नहीं तुमसे मेरा क्या संबंध है, तुम्हारा और मेरा कैसा प्रेम बंधन है, मैं स्वयं नहीं जान पा रहा हूँ। तुम्हारे प्रति मैं प्रेम जितना भी प्रदान करता हूँ अर्थात तुम्हें जितना प्रेम करता हूँ उतना ही मेरे दिल में तुम्हारे लिए प्रेम और भावनाएँ फिर से उत्पन्न हो जाती हैं। ऐसा लगता है जैसे मेरे दिल में मीठे पानी का झरना है, ये मीठे पानी का सोता है अर्थात मीठे पानी का झरना है।
भीतर वह ऊपर तुम, मुस्काता चांद ज्यों धरती पर रात भर, मुझ पर त्यों तुम्हारा ही खिलता वह चेहरा है। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि मेरे हृदय के अंदर तुम्हारे प्रति अथाह प्रेम है और बाहर पूर्णिमा के चांद की तरह, अर्थात आसमान में जो चांद है वो बहुत सुंदर होता है। तो कवि अपनी प्रेमिका की सुंदरता चांद से दोनों को तुलना कर रहे हैं और कह रहे हैं कि चांद की तरह तुम्हारा जो सुंदर चेहरा है वह मेरे मन में बसा रहता है और तुम्हारे चेहरे की जो सुंदरता है वह मुझे प्रभावित करती है। इसमें दिल में क्या झरना है, यहाँ पर प्रश्न अलंकार है। और मुझ पर तुम्हारा ही खिलता वह चेहरा, यहाँ पर अप, कवि अपनी प्रेमिका की तुलना चांद से कर रहे हैं, अर्थात यहाँ पर उपमा अलंकार है। अब यहाँ से देखते हैं, सचमुच मुझे दंड दो कि भूलूँ मैं भूलूँ मैं तुम्हें भूल जाने की, दक्षिण ध्रुवी अंधकार अमावस्या, शरीर पर चेहरे पर अंतर में पालूँ मैं, झेलूँ मैं उसी में नहालूँ मैं। कवि यहाँ पर कह रहे हैं कि हे प्रिय, तुम मुझे ऐसी सज़ा दो कि मैं तुम्हें भूल जाऊं और तुम्हें भूल जाने की मैं ऐसी सज़ा पाऊं जैसे दक्षिण ध्रुवीय अंधकार अमावस्या, अर्थात अमावस्या के घनघोर रात की तरह मुझे तुम्हारे वियोग की छाया मेरे शरीर पर और मेरे चेहरे पर पड़ी रहे और उसे मैं सहन करूं और उसी में नहा लूं, अर्थात उसी में मैं सराबोर हो जाऊं। इसलिए कि तुमसे ही प्रवेष्टित आच्छादित रहने का रमणीय यह उजाला अब। यहाँ पर कवि अपनी प्रेमिका से बहुत प्रेम करते थे और प्रेमिका के प्रेम बंधन से अब वो आज़ाद होना चाहते थे, क्योंकि उनकी प्रेम बंधन की वजह से कवि कमज़ोर पड़ गए हैं और ज़िंदगी में कुछ हासिल नहीं कर पा रहे हैं, तो वो आगे बढ़ना चाहते हैं और अपनी प्रेमिका के प्रेम बंधन को तोड़ना चाहते हैं। इसलिए कवि कह रहे हैं कि जो तुमने मुझ पर अपने प्रेम का आवरण ढका हुआ है, प्रवेष्टित आच्छादित अर्थात प्रेम का आवरण, जो प्रेम का आवरण तुम तुम्हारे प्रेम का आवरण मुझ पर जो ढका हुआ है उससे अब मैं दूर होना चाहता हूँ, वो अब मुझे सहा नहीं जाता है, सहा नहीं जाता है, अर्थात मैं उससे बाहर निकलना चाहता हूँ। ममता के बादल की मंडराती कोमलता भीतर पिराती है। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि तुम्हारे स्नेह का कोमल स्पर्श मुझे विपत्ति के बादल की तरह भयभीत कर रहे हैं, अर्थात भीतर पिराती है, अर्थात मुझे डरा रही है। कमज़ोर और अक्षम अब हो गई है आत्मा। कवि कह रहे हैं कि जो उनकी प्रेमिका है उनके प्रेम की वजह से कवि कमज़ोर पड़ गए हैं और अक्षम हो गए हैं, अर्थात सक्षम हो मतलब होता है सबल और अक्षम मतलब होता है जो किसी काम का नहीं होता। तो यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि मैं तुम्हारे प्रेम की वजह से कमज़ोर और अक्षम हो गया हूँ।
जैसे कोई छटपटाती छाती की भव्यता डराती है, अर्थात अपने भविष्य से डर रहे हैं। कवि अपनी प्रेमिका के प्रेम के कारण आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं और डर रहे हैं कि भविष्य में वो कुछ कर नहीं पाएंगे और उस प्रेम आवरण को वो हटाना चाहते हैं। बहलाती सहलाती आत्मीयता बर्दाश्त नहीं होती है। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि भविष्य की अनहोनी आशंका से मैं अंदर से डर गया हूँ और तुम्हारे बहलाने सहलाने और अपनापन का प्रदर्शन करने से मुझे बहुत डर लग रहा है। मैं आत्मनिर्भर होना चाहता हूँ। कवि अपनी प्रेमिका को तो भूलना चाहते हैं, परंतु इस कविता में कवि अपनी प्रेमिका से कह रहे हैं कि सचमुच मुझे दंड दो कि हो कि हो जाऊं पाताली अंधेरी गुहाओं में, विवरों में, धुएं के बादलों में, बिल्कुल मैं लापता। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि अपनी प्रिय से दंड की गुहार कर रहे हैं कि तुम मुझे ऐसी सजा दो कि मैं पाताल की अंधेरी गुफा में गुम हो जाऊं और धुएं के काले बादलों में ऐसी गुहाओं मतलब होता है गुफा और विवर मतलब होता है सुरंग। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि मैं इन सुरंगों में इस तरह लापता हो जाऊं अर्थात गुम हो जाऊं कि मुझे खुद को पता न चले। और कवि कह रहे हैं कि मैं जो इन गुफाओं में और अंधेरी गुफाओं में गुम हो जाऊं, इसकी वजह मैं तुम्हें मानूं, मुझे ऐसा सोच मिले। लापता कि वहाँ भी तो तुम्हारा ही सहारा है। इसी को कवि कह रहे हैं कि मेरे साथ जो कुछ भी हो रहा है उसका जिम्मेदार मैं तुम्हें मानूं और मुझे ऐसी ही सोच का सहारा मिले। इसलिए कि जो कुछ भी मेरा है, कवि कह रहे हैं कि जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें भी प्रिय है, या मेरा जो होता सा लगता है, होता सा संभव है, सभी वह तुम्हारे ही कारण के कार्यों का घेरा है, कार्यों का वैभव है। अब तक जो जिंदगी में जो कुछ था, जो कुछ है, सहर्ष स्वीकारा है। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि तुम्हारी प्रेममयी यादें, यहाँ से कि तुम्हारी प्रेममयी यादें मुझे अकेले में भी तुम्हारी सुनहरी यादों से मुझे प्रेम और सुकून मिले, क्योंकि ज़िंदगी में मुझे आज तक जो कुछ भी मिला वह तुम्हारी प्रेरणा से मिला है। जो कुछ भी मेरे पास है और जो कुछ भी मेरा होता सा संभावना है, होने की संभावना है, वह तुम्हारी प्रेरणा से मिला है। और मुझे ज़िंदगी में जो कुछ भी मिला है उसे मैंने खुशी से स्वीकार किया है, क्योंकि जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें प्यारा है, अर्थात जो कुछ भी मेरा है वह भी तुम्हें भी प्रिय है। यहाँ पर दंड दो, अर्थात यहाँ पर कवि कह रहे हैं दंड दो, तो दंड दो में अनुप्रास अलंकार है और मुक्तक छंद का प्रयोग किया गया है।